नमस्कार भैया बहनों, आज हम एक नए पाठ का अध्ययन करने जा रहे हैं, जिस पाठ का शीर्षक है नष्टः पिष्टः घटः। अर्थात नष्ट हुआ पिष्ट घटः आटे का घड़ा। तो ये एक कथा है, आज हम ये कहानी पढ़ने जा रहे हैं, तो आइए प्रारंभ करते हैं। एकम नगरम आसीत, एक नगर था यानी शहर था। तत्र एकः दरिद्रः वसति स्म। तत्र वहाँ एकः दरिद्रः एक गरीब वसति स्म रहता था, वहाँ एक गरीब रहता था। सह भिक्षाटनेन जीवन यापनम करोति स्म। वह वह जो गरीब था भिक्षाटन करके यानी भिक्षा आदि मांगकर जीवन यापन करोति स्म, जीवन यापन करता था, अपना जीवन बिताता था। एकदा सह पिष्टेन पूर्णम एकम घटम प्राप्तवान। एकदा एक बार सह उसे पिष्टेन पूर्णम आटे से भरा हुआ एकम घटम प्राप्तवान, एक घड़ा प्राप्त हुआ, उसे एक आटे से भरा घड़ा मिला। तम घटम सह नागदंते अवलंबितवान। तम घटम उस घड़े को उसने कहा नागदंते यानी खूंटी पर, कील इत्यादि जो होती है, अवलंबितवान टांग दिया। उस घड़े को उसने एक खूंटी पर टांग दिया। सह तस्य अधः उपविशति स्म। वह उसके नीचे, तस्य अधः उसके नीचे एव ही उपवती उपविशति स्म बैठता था, वह उसी के नीचे बैठता था। तम घटम एव एक दृष्ट्या पश्यति स्म। तम घटम उस घड़े को, एव मतलब ही, उस घड़े को ही एक दृष्टिया, एक दृष्टि यानी एक टक होकर पश्यति स्म देखता था, देखता रहता था। एकदा एकदा रात्रिकाले सह विचारितवान् यदि देशे दुर्भिक्षः भविष्यति तर्हि एतस्य पिष्टघटस्य शतरूप्यकाणां मूल्यं भविष्यति। तो एक बार, एकदा अर्थात एक बार रात्रि काले रात के समय सह विचारितवान उसने विचार किया, रात्रि के समय उसने सोचा, यदि देशे दुर्भिक्ष भविष्यति, यदि देश में दुर्भिक्ष हो जाता है यानी अकाल पड़ जाता है, भुखमरी हो जाती है, तर्हि तो एतस्य घटस्य पिष्ट, एतस्य पिष्ट घटस्य शतरूप्यकाणां मूल्यं भविष्यति। तो इस आटे के घड़े भरे हुए जो घड़ा है वो, इसका सौ रुपये मुझे मूल्य मिलेगा, क्योंकि चारों तरफ तो अकाल हो जाएगा, भोजन नहीं खाने के लिए मिलेगा, तो इसलिए इस घड़े का जो मूल्य है वो सौ रुपये मुझे मिलेगा।
तदा अहम एतस्य विक्रयणं करिष्यामि। तदा तब अहम मैं एतस्य इसको विक्रयणं करिष्यामि यानी इसको बेच दूँगा। तेन धनेन उस धन से जो धन मुझे प्राप्त होगा, अजय द्वयम, अजय यानी बकरी, द्वयम दो, मैं दो बकरियाँ खरीदूँगा, क्रेष्यामि खरीदूँगा। कालांतरे तेन अज समूह एव भविष्यति। कालांतरे मतलब कुछ समय बाद उनसे, उन बकरियों से क्या हो जाएगा, तेन उनसे अज समूह धीरे धीरे बकरियों का यानी समूह हो जाएगा, यानी मेरे पास और बकरियाँ हो जाएँगी। अनंतरम अज समूहस्य विक्रयणम करिष्यामि। उसके बाद क्या करूँगा, उन बकरियों का जो समूह यानी बहुत सारी जो बकरियाँ हो जाएँगी उनको विक्रयणम करिष्यामि, बेच दूँगा। महिषीम च क्रेष्यामि, और भैंस खरीद लूँगा। महिषी मतलब भैंस, करिष्यामि मतलब खरीदूँगा। कालांतरे मम गृहे महिषी समूह भविष्यति। और कुछ समय बाद क्या होगा, मेरे घर में, मम गृहे मेरे घर में महिषी समूह, भैंसों का समूह यानी बहुत सारी भैंसें हो जाएँगी। मतलब ये सब वो एक कल्पना कर रहा है कि घड़ा बेचूँगा आटे से भरा हुआ तो दो बकरी खरीद लूँगा, दो बकरी बेचूँगा तो दो बकरियों से फिर धीरे धीरे बहुत सारी बकरी हो जाएँगी, फिर एक भैंस खरीद लूँगा, फिर धीरे धीरे बहुत सारी भैंस हो जाएँगी। तो इस प्रकार की वो कल्पना कर रहा है। तासाम विक्रयणम करिष्यामि, उन सबको बेच दूँगा यानी उन भैंसों को बेच दूँगा। यथेष्टम धनम च संपदयामि, और यथेष्टम जितनी इच्छा है उतना धन इकट्ठा कर लूँगा। भैंसे बेच बेच देंगे तो धन आ जाएगा। तेन विशाल गृहस्य निर्माणम करिष्यामि, उन पैसों से क्या करूँगा, उनसे विशाल गृहस्य निर्माणम, एक बड़े घर का निर्माण करूँगा। तदा कोपि धनिकः आगमिष्यति, तब कोई धनिक यानी कोई अमीर व्यक्ति आएगा। रूपवतीम स्वकन्या मह्यम दास्यति, अपनी सुंदर कन्या को मह्यम दास्यति मुझे दे देगा, यानी उसके साथ मेरा विवाह करा देगा। अनंतरम मम पुत्र है भविष्यति, बाद में एक मेरा पुत्र होगा। देव शर्मा इति तस्य नामकरणम करिष्यामि, देव शर्मा इति ऐसा तस्य नामकरणम उसका नामकरण करूँगा। क्या नाम रखूँगा उसका? देव शर्मा। यदा सह चलन समर्थ है भविष्य, जब वह चलने में समर्थ हो जाएगा, चलने लगेगा, तदा अहम पाठशालायाम पुस्तकम पठिष्यामि, तब मैं पाठशाला में यानी विद्यालय में पुस्तक पढ़ाऊँगा, उसको पढ़वाऊँगा। तदा देव शर्मा मम समीपम आगमिष्यति, तब देव शर्मा मम समीपम मेरे पास आएगा। तदा तम बालम गृह्णातु इति बालम इति बालमातराम आज्ञापयिष्यामि। तदा तब तम बालम उस बच्चे को, उस बालक को, देव शर्मा को गृह्णातु पकड़ो, इति ऐसा बाल मातरम उस बच्चे की माता को आज्ञापिष्यामि आज्ञा दूँगा कि अपने इस बच्चे को पकड़ो। यदा सा मम वचनम न श्रोष्यति, जब वह मेरे वचनों को नहीं सुनेगी, न श्रोष्यति नहीं सुनेगी, तदा तब अहम मैं कोपेन क्रोध से पाद प्रहारम करिष्यामि, पैर से प्रहार करूँगा यानी पैर से उसे मारूँगा।
जब वो मेरी जो धर्मपत्नी है मेरी बात को नहीं सुनेगी तो उसे मैं क्रोध में जो है उसको मारूंगा। इति एवं सह विचारितवान, ऐसा उसने विचार कर किया। पाद प्रारंभ च कृतवान, और पैरों से प्रहार किया, मतलब वो स्वप्न में ही चल रहा है पूरा, ऐसा उसने पैरों से प्रहार किया। पिष्टेन पूर्ण घटः पतितः भग्नः च अभवत्, और वो पैर कहाँ लगा, उस घड़े में जाके लगा। तो पिष्टेन पूर्ण घट, आटे से भरा घटा घड़ा, पतितः गिर गया, भग्नः च अभवत्, और भग्न यानी टूट गया। तस्य स्वप्नः अपि भग्नः, उसका स्वप्न, उसका जो सपना चल रहा था, अपि भग्नः, वो भी भग्न यानी टूट गया।
तो भैया बहनों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें अपने जीवन में केवल कपोल कल्पित कल्पनाओं से, कल्पनाओं में नहीं रहना चाहिए। हमें परिश्रम से अपने जीवन को जीना चाहिए। अपने जीवन में हमेशा मेहनत को ही हमें आधार बनाना चाहिए, मेहनत करनी चाहिए, परिश्रम करना चाहिए। केवल मन में सोचने से कुछ भी प्राप्त नहीं होता। हम लोग अपने जीवन में मेहनत करें, परिश्रम करें। तो भैया बहनों, इस पाठ को आप इसकी हिंदी को अच्छी प्रकार पढ़ें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।